तो भाई लोग कैसे हो, तो स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में, और दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं, MIE 12 के अंदर हमें एक बहुती बड़या फीचर मिलता है, जिसका नाम में Floating Window, जो की काफी कमाल का फीचर है, अगर आप चाहें, दोस्तों उस फीचर को आप अपने किसी भी फोन के अंदर यूज कर सकते हैं, हर एक फोन, हर एक शावमी फोन को सपोर्ट कर रहा है, अगर आप दोस्तों इनेबल करना चाहते हैं इस फीचर को, तो इस वीडियो को आपको पूरा लास तक देखना पड़ेगा, तो चलिए आज किस वीडियो को शुरू वर्क कर रहा है, जल्दी उसका एक अपडेट आने वाला है, जिसके बाद आप परफेक्ट फ्लोटिंग विंडो को अपने फोन के अंदर यूज कर पाएंगे, फिलाल दोसों यह जो फीचर है, यह बिल्कुर फ्लोटिंग विंडो की तरह है, बिल्कुर सेम उसी तरह से व इस तरह से आपको वन क्लिक में देखिए, इस तरह से फ्लोटिंग विंडो मिल जाती है, और यहाँ पर आपको इसको जो है, आप इसली रिसाइज कर सकते हैं, और इसको बड़ा चोटा भी कर सकते हैं, और बैक्ग्राउंड में जो आप उसको यूज कर पाते हैं, साथ ही अगर आप चाहें, तो कोई अदर विंडो यानि की एक और आपको चाहिए, तो वो भी आप यूज कर पाते हैं, तो देखिए, अभी आप मैं टोटल तीन विंडो को यूज कर पार हूँ, और इस तरह का फीचर आपको फ्लोटिंग विंडो के अंदर भी नहीं मिलता है, त सरफ आपको एक ही फाइल चाहिए, एक ही अपडेट फाइल चाहिए, जिसको आपको अपने फोन के अंदर अपडेट करना है, मैं आपको दिखा देता हूँ, यहां पर यह है सिक्यूर्टी का लेटेस्ट वर्जन, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शिन बॉक आपको अपडेट करना है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपने फोन के अंदर उसके बाद आपको सेडिंग्स के अंदर जाना है, और यहां पर आपको मिलता है special feature, अगर यहां पर आये ना, आप मेरे फोन में ना आने का कारण आप समझ रहे हैं, तो मुझे बार बार बा आपको सर्च करना है, और उसके अंदर सबसे नीचे आपको मिल जाएगा, एक option जो कि आप देखेंगे, यहां पर यह वीडर टूल बॉक्स का, यह देखें, इस feature को आपको इसको इनेबल करना है, और यहां पर आप देखेंगे, यह special feature का एक feature है, जो कि यहां पर लिखा भी कर सकते हैं, जो भी आपके phone के apps है, जिसके अंदर मतलब आप इस feature को इनेबल करवाना चाहते है, जैसे कि आपको कोई game हो गया, या फिर आपको YouTube हो गया, या फिर कोई भी app हो गया, जिसके अंदर आपको जरुद परती है, तो उस तरह से आप इसे इनेबल करवा सकते है, प चाहें तो आप कोई other window चीए, तो वो भी जैसे कि मैंने एक तो file manager होगे, दूसरा ये whatsapp का, तो देखें, तीन-तीन window अभी मैं use कर पा रहा हूँ, और easily आपको resize करना तो वो भी कर सकते हैं, मतलब आपको छोटी window चीए, छोटे भी कर सकते हैं, बड़ा भी चीए तो वो भी, बिल्कुल floating window की तरही work करता, बल्कि इसके अंदर आप काफी सारी एक साथ window को enable करवा सकते हैं, और देख सकते हैं, मैं अभी 3-3 window को use कर पारूँ, कोई lag, कोई ऐसा issue नहीं है, तो काफी कमाल का feature है, जो आप enable कर सकते हैं, तो make sure कि दोस्तों आपको ये video पसंद आई होगी, और अगर आपको ये feature अच्छा लगा, तो video को like करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, और आप हमेरे telegram पर भी join कर सकते हैं, मैं मिलता हूँ आपसे next video में, तब तक लिए thanks for watching.